Morning all of you. Welcome in the YouTube channel of NAGMANI CHEMISTRY CLASSES. आज हम लोग देखेंगे एलिमेंट्स। चैप्टर है आपका बेसिक कंसेप्ट्स ऑफ केमिस्ट्री। इसमें एलिमेंट क्या है तो आप पढ़ चुके थे, एलिमेंट मैटर का प्योर सबस्टांस है। एलिमेंट मैटर के प्योर सबस्टांस है। हम लिखे हैं the pure substance which contains only one kind of atoms is called element. वैसे प्योर सबस्टांस जो एक ही प्रकार के एटम से बने हैं उसे एलिमेंट कहते हैं। वे प्योर सबस्टांस जो एक ही प्रकार के एटम से बने हैं उसे एलिमेंट कहते हैं। पीरियोडिक टेबल में पुराने के अनुसार 105 एलिमेंट, 105 एलिमेंट थे, लेकिन आजकल टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट 118 हैं। टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स कितने हैं? टोटल नंबर ऑफ एलिमेंट्स 118 हैं। इस एलिमेंट में कुछ मेटल होते हैं, कुछ नॉन मेटल होते हैं और कुछ मेटालॉइड होते हैं। आप तीनों शब्द से परिचित होंगे, मेटल, नॉन मेटल, मेटालॉइड। कोई ऐसा एक पॉइंट से हम लोग किसी एलिमेंट को मेटल और नॉन मेटल में अंतर नहीं बता सकते हैं। इसके लिए ग्रुप ऑफ पॉइंट की ज़रूरत होती है, जो आप लोग 9 10 में पढ़े होंगे। लेकिन हमें थोड़ा सा बतलाना है कि कौन से एलिमेंट मेटल में होंगे, कौन से एलिमेंट नॉन मेटल होंगे और कौन मेटालॉइड। इसे याद करना ज़रूरी है। इसके बिना आगे हम यह नहीं कह सकते हैं किस पर पॉजिटिव चार्ज आएगा और किस पर निगेटिव। इसलिए उसको पता लगाने से पहले एलिमेंट का ग्रुप पता लगा लेना है कि वह मेटल के कैटेगरी में या नॉन मेटल के कैटेगरी में या मेटालॉइड। मेटालॉइड को दूसरा नाम सेमी मेटल भी कहते हैं।
सबसे पहले हम लोग मेटालॉइड को ही देख लें। मेटालॉइड का दूसरा नाम सेमी मेटल है। सेमी का मतलब होता है हाफ। सेमी जो शब्द है, सेमी का मतलब होता है हाफ। हाफ का मतलब आधा, हाफ का मतलब आधा। आधा कहता है मेटल होंगे, हाफ मेटल होंगे तो इसका मतलब रेस्ट हाफ जो होंगे वो नॉन मेटल। माने मेटालॉइड वैसे हैं जिनमें आधी प्रॉपर्टी मेटल के होते हैं और उसकी आधी प्रॉपर्टी नॉन मेटल के। सिंपली कह सकते हैं वैसे एलिमेंट जिसमें मेटल और नॉन मेटल दोनों की प्रॉपर्टी पाए जाते हैं उसे मेटालॉइड और सेमी मेटल कहते हैं। The element which has property of metal and non-metal both is called semi-metal. हम लोग सेमी मेटल में एकदम इसको याद कर लेंगे। कौन कौन से हैं? Silicon, germanium, arsenic, antimony, selenium, tellurium. ये आपका छह का सेट ही है, याद होंगे। ये दोनों एक साथ याद करिएगा। सिलिकॉन, जेर्मेनियम, आर्सेनिक, एंटीमनी और सेलेनियम और टेलूरियम। सेलेनियम, टेलूरियम, ये आपका छह ऐसे एलिमेंट हैं जिनमें मेटल का गुण भी है और नॉन मेटल का भी गुण है। गुण का मतलब प्रॉपर्टीज हैं। अब आपके जब ये याद हो जाएं तब हम लोग आए नॉन मेटल पर। किस पर आएंगे? नॉन मेटल। वैसे एलिमेंट जिसमें नॉन मेटल की प्रॉपर्टी होंगे उसे नॉन मेटल कहेंगे। ये नॉन मेटल की प्रॉपर्टी आप नाइन टेन में पढ़े होंगे। नॉन मेटल बैड कंडक्टर होता है और बहुत से प्रोपॉइंट आप पढ़ चुके हैं मेटल और नॉन मेटल में, वो नाइन टेन में था। हम आगे कह रहे हैं सो आप समझिए। नॉन मेटल का नाम याद कर लेंगे। Hydrogen, boron, carbon, nitrogen, phosphorus, oxygen, sulphur, fluorine, chlorine, bromine, iodine, ये चारों एक साथ याद करेंगे। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, और ये पूरा एक साथ। Helium, neon, argon, krypton, xenon, radon, ये पूरे मेंबर क्या हैं? नॉन मेटल हैं। ये क्या मेंबर हैं सभी? नॉन मेटल। कौन कौन से हैं फिर से?
Hydrogen, boron, carbon, nitrogen, phosphorus, एक साथ ही याद करेंगे। Nitrogen, phosphorus, oxygen, sulphur, fluorine, chlorine, bromine, iodine, helium, neon, argon, krypton, xenon, radon. उसको एक सिमिलर वर्ड से भी बोला जाता है। है ना अगर कर ज़ीरो रन, है ना अगर कर ज़ीरो रन। ये ट्रिक है ज़ीरो ग्रुप का। है ना अगर कर ज़ीरो रन, है से हीलियम, ना से नियन, अगर कर आर्गन और कर माने krypton, zero xenon, argon, radon. अगर आपको मेटलॉइड याद हो जाए और नॉन मेटल याद हो जाए तो कहिएगा मेटल कौन है? जो यहाँ उपलब्ध एलिमेंट नहीं हैं वे सभी एलिमेंट मेटल कहलाएंगे। क्या कहे? मेटालॉइड और नॉन मेटल में नहीं हो तो वे सभी रेस्ट एलिमेंट क्या कहलाएंगे? मेटल कहलाते हैं। जैसे आपसे कोई पूछे जिंक मेटल है कि नॉन मेटल, तो आप कहिएगा मेटालॉइड में नहीं है, नॉन मेटल में नहीं है, ये दोनों जगह नहीं होने पर वह क्या होंगे? मेटल। कोई आपसे पूछे सी आर, सी आर क्रोमियम को कहते हैं, मेटालॉइड में नहीं है, नॉन मेटल में नहीं है, जब यहाँ दोनों जगह में उपलब्ध नहीं रहने पर वे एलिमेंट मेटल होंगे। कोई पूछे आपको डब्लू, यहाँ डब्लू नहीं है, यहाँ भी डब्लू नहीं है। डब्लू कहते हैं टंगस्टन, टंगस्टन। डब्लू क्या कहलाता है? टंगस्टन। तो ये डब्लू मेटल होंगे। टंगस्टन की एक पॉइंट और विशेषता है, आप जान लीजिए। टंगस्टन का बल्ब में फिलामेंट बनाया जाता है। जो बल्ब रहता था, ये एलईडी बल्ब नहीं, वो जो पुराना वाला बल्ब चलता था, वो बल्ब में क्या होता था? कॉयल बनता था। तो उस जो कॉयल थे वो किससे रहते थे? उसको फिलामेंट कहते हैं। उस फिलामेंट कैसे तैयार होते हैं? टंगस्टन से। एक और इसकी विशेषता है, among all metal hardest metal is tungsten. सबों मेटल में सबसे हार्ड मेटल टंगस्टन होता है।
Among all tungsten is hardest metal. जितना मेटल आपके हैं उस सभी मेटल में ये टंगस्टन क्या होते हैं, क्या होंगे? हार्डेस्ट होते हैं, सबसे कड़ा। अब आप ये जब याद कर लेंगे तब हम लोग काम कर रहे हैं आयन पर। क्या काम करने जा रहे हैं? आयन पर। अब आयन है, आयन क्या होते हैं वो हम लोग जानेंगे। कहता है एटम और ग्रुप ऑफ एटम जिस पर चार्ज रहता है, इलेक्ट्रिकल चार्ज रहता है, उसे आयन कहते हैं। वैसे एटम और ग्रुप ऑफ एटम जिस पर चार्ज रहता है उसे आयन कहते हैं। कह सकते हैं आप एन एटम और group of atom which carries electrical charge is called ion. Atom और group of atoms which carries electrical charge is called ion. कहता है एटम और ग्रुप ऑफ एटम जो इलेक्ट्रिकल चार्ज को कैरी करता है, इलेक्ट्रिकल चार्ज को कैरी करता है, उसे आयन कहते हैं। आयन कैसे बनते हैं? आयन बनने का कारण है इलेक्ट्रॉन का लॉस होना या इलेक्ट्रॉन का गेन होना। इलेक्ट्रॉन के लॉस और गेन से आयन बनते हैं। हम आगे दिखलाएंगे कैसे लॉस होंगे, कैसे गेन होंगे और इलेक्ट्रॉन कहाँ रहता है। अभी हम लोग पढ़ लें टाइप्स ऑफ आयन। आयन दो टाइप के होते हैं, कटायन, कैसन नहीं पढ़ लेंगे, कटायन। टाइप्स ऑफ आयन दो तरीके के होंगे, कटायन और एनायन। कटायन किसे कहेंगे, एनायन किसे कहेंगे? जैसा नाम है कटायन, पॉजिटिव चार्ज आयन को कटायन कहते हैं, पॉजिटिव चार्ज आयन को कटायन कहते हैं। कोई कहेगा एनायन किसे कहते हैं? निगेटिव चार्ज आयन को एनायन कहते हैं। Positive charge ion is called cation, negative charge ion is called anion. Cation कैसे बनते हैं? तो कटायन कैसे बनते हैं? इलेक्ट्रॉन के लॉस करने से, माने इलेक्ट्रॉन के छोड़ने से, त्याग करने से। तो कह सकते हैं cation is formed by loss of electron. Electron के लॉस से कटायन बनते हैं। कोई कहेगा एनायन, इलेक्ट्रॉन के।
गेन करने से, गेन का मतलब ग्रहण करने से, ले लेने से, एक्सेप्ट करने से एनायन बनते हैं। इलेक्ट्रॉन के लॉस से कटायन बनते हैं, इलेक्ट्रॉन के गेन से एनायन बनते हैं। अब प्रॉब्लम यहाँ है सबसे बड़ी कि कटायन कौन बनाएगा और एनायन कौन बनाएगा। मतलब कटायन कौन से एलिमेंट बनाते हैं और एनायन कौन से एलिमेंट बनाते हैं, और कहें तो कौन एलिमेंट हैं जो इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं, कौन एलिमेंट हैं जो इलेक्ट्रॉन को गेन करते हैं। इसका एग्जाम्पल आपको याद करने होंगे और कैसे लॉस करेंगे वो मैं दिखलाऊंगा, ये याद करिएगा। कटायन का एग्जाम्पल, जनरली हाइड्रोजन कटायन बनाते हैं, माने इलेक्ट्रॉन को लॉस करते हैं। ऑल मेटल एंड मेटालॉइड, ऐसे याद कर लें, generally hydrogen, all metal, metalloid cation बनाते हैं, मतलब इलेक्ट्रॉन के लॉस करते हैं। एक दो और एक साथ अलग से रटिएगा। Ammonium and phosphonium ion cation बनाते हैं, अमोनियम और फॉस्फोनियम कटायन के एग्जाम्पल हैं। तो कौन कौन हो गया? Generally hydrogen, all metal, all metalloid, ammonium and phosphonium are example of cation. याद रहेंगे कटायन के एग्जाम्पल। फिर से, generally hydrogen, all metal, all metalloid and ammonium and phosphonium ion. Similarly कौन होंगे जो इलेक्ट्रॉन गेन करेंगे और निगेटिव बनाएंगे? उसमें generally non metal, generally non metal जो होंगे एनायन बनाते हैं, माने इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करते हैं। यहाँ बगल में लिखे हुए हैं रेयर हाइड्रोजन, रेयर माने हाइड्रोजन बहुत कम एनायन बनाएंगे, ज़्यादातर क्या बनाएंगे? हाइड्रोजन कटायन बनाते हैं। दूसरा ग्रुप ऑफ नॉन मेटल, अगर ग्रुप ऑफ नॉन मेटल हो तो वह भी एनायन बनाते हैं। और आपका एक ग्रुप ऑफ नॉन मेटल में एक्सेप्शन है, माने group of non metal anion बनाते हैं, लेकिन एन एच फोर और पी एच फोर को छोड़कर N H four ammonium, P H four phosphonium, ammonium और फॉस्फोनियम पॉजिटिव बना लेता है, जबकि group of non metal negative होते हैं। अपवाद में कौन, किनको छोड़कर? Ammonium and phosphonium.
Metal associated with non metal, अगर कोई मेटल नन मेटल से जुड़ा होगा एनायन बना, एनायन बनाते हैं। Metalloid associated with non metal anion बनाते हैं। मैं सबका एग्जाम्पल बतलाता हूँ, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। आपको नन मेटल और मेटल का नाम याद होना चाहिए। जैसे मैं लिख रहा हूँ F E O two, F E metal है, ओ नन मेटल है, मतलब metal associated with non metal, metal associated with non metal, metal associated with non metal, माने इस पर श्योर ही निगेटिव चार्ज होंगे। क्या चार्ज होंगे? निगेटिव। अब आपका C R O four, C R metal है, ओ नन मेटल है, metal associated with non metal, माने मेटल नन मेटल से जुड़ा है तो ये श्योर ही निगेटिव होंगे। और example S B O three, S B O three, S B metalloid हैं, एस बी मेटालॉइड हैं, ओ नन मेटल हैं, माने metalloid associated with non metal, माने मेटालॉइड नन मेटल से जुड़ा हो तो वह क्या होंगे? निगेटिव होंगे। जैसे और C L O four, C L O four, C L है non metal, O non metal, non metal non metal को कह सकते हैं group of non metal, group of non metal negative होते हैं, group of non metal negative होते हैं। लेकिन इन दोनों को छोड़कर एन और H group of non metal, P और H group of non metal, लेकिन इन दोनों पर पॉजिटिव चार्ज रहता है, इन दोनों पर पॉजिटिव चार्ज रहता है, माने सभी group of non metal negative होंगे। जबकि क्या अमोनियम और फास्फोनियम पॉजिटिव होते हैं। अब अगले क्लास जब आएंगे हम तो आपको यह सिखला देंगे कि पॉजिटिव कितना होगा और नेगेटिव कितना होगा।
पॉजिटिव और निगेटिव आने का कारण तो जान गए, इलेक्ट्रॉन लॉस होंगे तो पॉजिटिव चार्ज बनेंगे, इलेक्ट्रॉन गेन होंगे, निगेटिव बनेंगे। लेकिन अगले दिन हम लोग यह जानेंगे कितनी पॉजिटिव और कितनी निगेटिव होंगे। एल ये एल टू हुआ second lecture. Thank you very much for study online.